हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दनेक्स्ट लेबल में आज हम पढ़ने वाले हैं प्रमुख राजवनसो के संस्थापक जो कि हम ट्रीक से याद करने वाले हैं क्योंकि ये कोस्चन जो है एक्जाम में एक ना एक पुछा ही जाता है तो इसमें काफी कंफ्यूजन भी होती है तो इसे ट्रीक से याद करने पर कंफ्यूजन नहीं होगी हमें तो ये कम से कम 20 से 25 होंगे हमारे पास जिसे हमने ट्रीक से बनाया है तो आईए, देख लेते हैं तो पहला question है चोलवन्स के संस्थापक कौन है? इसका answer है विजयालाय तो हम इसे याद करेंगे कि कहीं भी चलते हैं या हम जाते हैं तो किस लिए जाते हैं? तो विजया हसिल करने के लिए जाते हैं कहीं भी आप चलते हैं ये जाते हैं तो किसे लिए अपना लक्ष को प्राप्त करने के लिए यानि की विजय हासिल करने के लिए तो इसका एंसर हो जाएगा क्या विजयालाए ठीक है ये थोड़ा सा आपको मजा किया टाइप का लगेगा दोस्तों लेकिन इसे याद रखने में अच्छी आपके लिए अच्छी होगी अगला है राष्ट कूट वन्स के संस्थापक कौन है इसका एंसर है डी यानि की दंती दुर्ग राष्ट कूट कूट से याद करें काटना कूट काट काटते हैं जिसे हम तो किस चीज़ से काटते हैं तो दात से काटते हैं यानि दंती से दंती से काटते हैं तो इसी से हम याद रखेंगे कि राष्ट कूट वन्स के संस्थापक कौन है तो दंती दूर्ग ठीक है नेक्स्ट है पांडे वन्स के संस्थापक कौन है तो पांडे नडे आ रहा ना इसमें नडे देखिए पांडे नडे से याद रखेंगे नेडियोन ठीक है कैसे याद रखेंगे पांडे वन्स के संस्थापक तो पांडे नडे आ रहा है इसमें पांडे तो नडे से नेडियो ठीक है, नेक्स्ट है, गुलाम वन्स के संस्थापक कौन है, ठीक है, इसका एंसर है C, यानि कि कुत्बूदीन ऐबक, इसे याद रखेंगे हम बक ने से, ठीक है, ऐबक, ऐबक मत, नहीं तो तुम्हें हम गुलाम बना देंगे, ठीक है, तो बड़ा-बड़ा राजा लोग, म मजदूर लोग बोल नहीं सकता था, बक नहीं सकता था कुछ, नहीं तो उसे क्या करते थे वो गुलाम बना देते थे, तो इसी से हमको याद रखना है, गुलाम वंस के संस्थापक कौन है, कुतुबुदीन एबक, एबक, ठीक है, नेश्ट है, चंदेल वंस के संस्थापक नहीं है, बोलता है नहीं है, ननुक, नहीं है, कल आईए, ठीक है, तो चंदेल वंस के संस्थापक कौन हो जाएंगे, ननुक, ठीक है, ननुक यानि कि नहीं है, नेश्ट है, परमार वंस के संस्थापक कौन है, तो इसके लिए ट्रीक है, कि एक लड़का था, उसका नाम था उपेंद्र ठीक है तो उपेंद्र जो था वो बहुत मार करता था कहीं भी जाकर वो मार करता था ठीक है तो इसी से हम याद रखेंगे परमार वन्स के संस्थापक कौन है उपेंद्र इसका एंसर हो जाएगा संग्राम राज इसे हम याद रखेंगे संग्राम यानि कि किसी से हम संग्राम या लडाई करने के लिए जाते हैं तो हम लोहा का ही औजार लेके जाते हैं जिसे तीर हो गया आगे लगा हुआ रहता है लोहा तलवार या फिर भाला ये सब किस चीज़ बना होता है तो लोहा का ठीक है तो लोहा से हम क्या करेंगे संग्राम करने जाएंगे लोहा का अवजार लेकर तो हम याद रख सकते हैं लोहार बंस के संस्थापक कौन है तो संग्राम राज नेश्ट है बहुमनी बंस के संस्थापक कौन है तो बहुमनी बंस मतलब की बहुत मनी हमारे पास बहुत मनी आ जाएगा तो क्या करेंगे हम हसेंगे खुस होंगे और क्या करेंगे गंगा में नहाने के लिए जाएगे हम बोलेंगे चलो बहुत मनी है तो गंगा नहा लेते हैं ठीक है यह हमारा ट्रीक है तो बहु मनी वांस के संस्थापक कौन है तो डी हसन ग हसेंगे और जाएंगे हम गंगा नहाने के लिए नेश्ट है मौर्य वन्स के संस्थापक कौन है तो इसका एंसर हो जाएगा बी चंद्रगुप्त मौर्य ठीक है चंद्रगुप्त मौर्य यह आपको ध्यान रखना है यह जो हम ट्रिक दे रहे हैं दोस्तों यह काफी इंपोर्टेंट है आपको यह किसी भी एकजाम में एक वन्स पूछा ही जा सकता है तो आपको इसको अच्छा सा याद रखना है ठीक है तो हम आगे बढ़ते हैं नेक्ष्ट है सुंग वन्स के संस्थापक कौन है इसका एंसर हो जाएगा B यानि कि पुस्यमित्र सुंग सुंग देखे शुरू हो रहा और यह वन्स के टाइटल में भी सुंग लगा हुआ है ठीक है इससे आपको याद रख लेना है सुंग वन्स के संस्थापक कौन है तो पुस्यमित्र सुंग लोदी वन्स के संस्थापक कौन है तो इसका एंसर हो जाएगा A यानि कि बहलोल लोदी बहलोल से हम याद रखेंगे बकलोल ठीक है बकलोल लोदी तो बकलोल क्यों हम इसे कहेंगे क्योंकि लाष्ट जो है दिल्ली सल्तनत पे वो लोदी ने ही राज किया था तो दिल्ली सल्तनत के लाष्ट यानि कि खतम कर दिये थे कौन तो लोदी लोग तो लोदी क्यों खतम कर दिये थे क्योंकि वो बकलोल थे यह हमारा ट्रीक है ठीक है तो बकलोल लोदी इसी से हम याद रखेंगे गुलाम से दिल्ली सल्तनत शुरू होता है और आखरी किसमे होता है जाके लोदी में नेक्स्ट है खिलजी वन्स के संस्थापा कौन है इसका एंसर हो जाएगा C जलालुद्दीन खिलजी तो इसे हम याद रखेंगे खुजली से जो हमें खुजली अगर हो जाती है तो वहाँ जादा हम नोच देंगे या फिर रगर देंगे तो वहाँ हमारा जलने लगता है तो जलने से याद रखेंगे जलालुद्दीन खिलजी तो इसे कैसे याद रखेंगे दोस्तों खिलजी वन्स के संस्थापा कौन है तो इसके लिए हमें याद रखना है सिवाजी भोसले जो है वो महाराष्ट्रा में निवास करते थे पहले से अभी भी वही के है महाराष्ट्रा के इसके लिए हमें कोई trick बन नहीं पाया है अगर आपको कोई trick लगता है दोस्तों तो आप बना सकते हैं इसके लिए तो भोसले वंस के संस्थापक कौन है तो सिवा जी नेक्ष्ट है चोहान वंस के संस्थापक कौन है इसका एंसर है वासु देव इसको याद रखेंगे हम चोहान चोहान लोग जो है काफी दिनों से काफी दिनों से यहां वास कर रहे हैं मतलब वो बहुत पुराने है यहां के भारत के चोहान तो वो बहुत पुराने दिनों से यहां वास कर रहे हैं मतलब रह रहे हैं तो उससे याद रखना हमें वासू देव ये पिर्थवी राज चोहान हमें नहीं ध्यान देना है ठीक है ये इसमें क्या चुपा हुआ है ट्रीक हमारा चोहान वन्स के संस्थापक कौन है तो चोहान यहां के बहुत पुराने निवासी है तो निवासी जो है वो यहां क्या करते हैं वास करते हैं यानि कि वासु देव ठीक है अगला है सेन वन्स के संस्थापक कौन है तो सेन वन्स के संस्थापक है सामन्त सेन इसमें टाइटल में ही देखिए सेन लगा हुआ है तो ऐसे कुछ है जिनके टाइटल में ही उसके वन्स के नाम चिपे हुए है तो इसको आपको धियान रखना है सेन वन्स के संस्थापक कौन है सामन सेन नेक्ष्ट है नंद वन्स के संस्थापक कौन है तो नंद नंद आ रहा है तो इससे हम याद रखेंगे महापदमा नंद ठीक है चंद्र नंद या नर्सिंग ये सब नहीं है तो नंद वंस के महापदमा नंद नंद में देखिये नंद लगा हुआ है तो इससे आप याद रख सकते हैं नेक्स्ट है गुप्त वंस के संस्थापक कौन है तो इसमें देखिये आप गुप्त लगा हुआ है फर्स्ट में तो यहां से हम याद रख लेंगे स्री गुप्त ठीक है गुप्त का स्री गुप्त अगला है पाल वंस के संस्थापक कौन है तो पाल वंस के संस्थापक आपको याद रखना है गो पाल पाल वंस के संस्थापक कौन है गो पाल पाल में देखिए लगा हुआ है गो में पाल तो गोपाल ठीक है ये धर्म पाल, विजय पाल ये नहीं है आपको गोपाल ठीक है इसको ध्यान रखना आपको नेक्ष्ट है मुगल वन्स के संस्थापक कौन है तो ये तो आप सभी को याध ही होगा बाबर जो once का स्थापना करता है ठीक है वो बड़ा होता है यानि बड़ होता है तो मुगल मुगल once के संस्थापक कौन है बापर ठीक है तो ये था हमारा कुछ question जो trick के माध्यम से आपको once के नाम हमने याद करवाया है अगर आपको ये अच्छा लगता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें इस टाइब का वीडियो हम और भी आपके लिए लाते रहेंगे तो यहाँ तक के लिए इतना ही धन्यबाद